आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन हमें दिया है वक्तव्य के रूप में। वक्तव्य एक कहता है कि यदि स्प्रिंग की लंबाई n गुणा बढ़ा दी जाए, तब स्प्रिंग नियतांक अपने पहले मान का एक बटे एन गुना हो जाता है। और वक्तव्य दूसरा कहता है कि किसी स्प्रिंग के लिए उसके लोलक का आवर्तकाल टी बराबर दो पाई वर्गमूल पर एम बटे के के रूप में होता है। ऑप्शन पे हमें मान चुनना है क्या वक्तव्य एक और दो सही होते हैं या गलत होते हैं, और वक्तव्य एक अगर सही होता है तो वक्तव्य दो उसकी सही व्याख्या कर पाता है या नहीं, ठीक है। तो ऑप्शन हमारे पास है ए बी सी डी के रूप में, तो उनमें से हमें सही मान को चुनना है, ठीक है। तो हम कैसे यहाँ पर डिफाइन करेंगे, तो पहला बोला है कि स्प्रिंग की लंबाई एन गुना बढ़ा दी जाए। तो देखिए हमारे पास कोई जिसकी लंबाई को अगर हम बताएँ तो लंबाई को देखिए कुछ इस तरह से हमने स्मॉल एल से प्रदर्शित कर रखा है, ठीक है। ये स्प्रिंग की लंबाई को प्रदर्शित करता है। अब देखिए स्प्रिंग जिस पदार्थ का बना होगा उसके लिए हम मानों को देखेंगे, तो स्प्रिंग के लिए जो बल नियतांक का मान होता है उस पर बल जो लगता है और वो किस तरह से उस बल का विरोध करते हुए आ, मान प्रदर्शित करता है, तो उसे ही हम बल नियतांक के रूप में लेते हैं। तो हमारे पास किसी स्प्रिंग के लिए अगर उसके बल नियतांक की बात करें तो स्प्रिंग का बल नियतांक उसको हम किससे व्यक्त करते हैं, उसको हम के से व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो के के रूप में इसका मान जो होता है वो होता है कैपिटल जी डी घात चार पे, और नीचे मान बनता है यहाँ पर सिक्सटी फोर चौंसठ, यहाँ पर एन और आर की घात तीन के रूप में, ठीक है। अब देखिए इन पदों में हम क्या-क्या टर्म्स हैं उन्हें हम समझा देते हैं। जी हमें एक पदार्थ के लिए एक नियतांक के मान को बता रहा है कि जिस पदार्थ का स्प्रिंग बना हुआ होगा उसके लिए उसके नियतांक का मान, ठीक है। इसके अलावा डी की बात करें तो डी हमारे पास क्या है, देखिए जो स्प्रिंग यहाँ पर बना हुआ है जिस पदार्थ का या जिस तार का बना हुआ होता है तो उस तार के लिए ये डी जो है वो क्या बताता है, व्यास के मान को बताता है डी, ठीक है। व्यास किससे संबंधित है, सीधे सीधे वो संबंधित है अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल से, तो इसे हम लिखेंगे अनुप्रस्थ काट। और इसी तरह यहाँ पर एन जो है, एन टर्म हमें क्या बताएगा, एन टर्म हमें बताएगा उसमें फेरों की संख्या कितनी है। तो फेरों की संख्या देखिए अभी हम यहाँ पर देख रहे हैं फेरों की कुछ संख्याएँ हैं, तो मान लीजिए इसमें फेरों की संख्या एन है हम कहते हैं, जैसे एक हमारे पास हुआ, दो हमारे पास हुआ, तीन, इस तरह से एन संख्या हम कह सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कैपिटल आर की बात की गई है, कैपिटल आर यहाँ पर क्या बताता है, यहाँ जो कुंडली हमने बना रखी है, देखिए स्प्रिंग जो है वो तार के तार से मिलकर बना हुआ एक कुंडली नुमा संरचना होता है, तो आर उसकी उस कुंडली की त्रिज्या को प्रदर्शित करता है। अब देखिए वही पदार्थ है, केवल हम कह रहे हैं कि उसके बल नियतांक के मान को हम क्या कर दें, उसको एन गुना कर दिया जाता है, एन गुना बढ़ा दिया जाता है उसकी लंबाई को। तो किस तरह से लंबाई प्रदर्शित होती है या लंबाई में परिवर्तन होता है स्प्रिंग की नियतांक से, ये हमें समझना है। तो हम सबसे पहले देखें जी का मान नियत रहेगा उसी पदार्थ के लिए, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल भी नियत रहेंगे, एन का मान जो फेरों की संख्या को बताता है वो यहाँ पर परिवर्तित होगा लंबाई के साथ, लंबाई के साथ फेरों की संख्या बढ़ेगी, लंबाई के घटने के साथ साथ फेरों की संख्या भी घटती है।
इसके अलावा चौंसठ और आर की घात तीन जो है वो कुंडली के लिए या स्प्रिंग के त्रिज्या को जो प्रदर्शित कर रहे हैं, ये सारे मान नियत मान के रूप में होंगे। तो के का मान यहाँ पर क्या होता है? के का मान यहाँ पर अनुक्रमानुपाती होता है एक बटे एन के। एन हमें क्या बता रहा है? एन हमें फेरों की संख्या को बता रहा है। और फेरों की संख्या जो होती है वो लंबाई के अनुक्रमानुपाती होती है, ठीक है। इसका मतलब होता है कि लंबाई जितनी बढ़ेगी, हम कह सकते हैं आसानी से कि फेरों की संख्या उतनी ही ज़्यादा होगी। लंबाई में कमी होने पर फेरों की संख्या में भी कमी आती है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो के का मान, के जो बल नियतांक का मान है वो किस तरह से लंबाई से संबंधित है, तो लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है। व्युत्क्रमानुपाती मत, मतलब ये होगा कि अगर हमने लंबाई के मान को बढ़ाया तो उस स्प्रिंग के लिए उसके नियतांक का मान कम होगा। इसी तरह लंबाई के मान को कम किया तो स्प्रिंग के लिए जो नियतांक का मान है वो ज़्यादा होगा, बढ़ेगा, व्युत्क्रमानुपाती रूप से संबंध है, ठीक है। तो अभी हम कह रहे हैं कि अगर हमने उसकी लंबाई को यहाँ पर जो स्प्रिंग के लिए स्प्रिंग की लंबाई n गुना अगर बढ़ा दी जाती है तो ठीक है, लंबाई अगर एल डैश के रूप में हम कहें तो उसे बढ़ा दिया गया n गुना एन एल के रूप में हम कह दें, तो यहाँ पर के के मान में क्या परिवर्तन आएगा? तो लंबाई जब n गुना हो चुकी है तो के का मान, के का मान कितना हो जाएगा? के डैश के रूप में ये बन जाएगा के बटे एन गुना, ठीक है, ये हम कह सकते हैं ना आसानी से। तो के बटे एन गुना हो जाएगा, मतलब एक बटे एन गुना हो गया अपने प्रारंभिक मान का, इतना हम कह सकते हैं। तो यही बात है कि अगर हम स्प्रिंग की लंबाई एन गुना बढ़ा दें तब स्प्रिंग नियतांक अपने पहले मान का एक बटे एन गुना हो जाता है, हमने देखा तो ये सही है। उसके बदले अगर हम देखें स्प्रिंग के लोलक के आवर्तकाल के मान को, तो आवर्तकाल का मान का सूत्र जो होता है टी बराबर दो पाई वर्गमूल एम बटे के के रूप में होता है। तो देखिए ये भी सही है, लेकिन अगर कारण के तौर पर बोलें कि आ, हम लंबाई का मान बढ़ा दें तो स्प्रिंग नियतांक अपने पहले मान का एक बटे एन गुना क्यों हो जाता है, तो उसके लिए सूत्र सही नहीं है। वक्तव्य दोनों सही हैं, एक और दो, लेकिन वक्तव्य दूसरा पहले की व्याख्या सही नहीं करता। तो विकल्प भी हमारे लिए क्वेश्चन का आंसर होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।